तो आप सब लोगों को खुद ही याद करना, वो तो घंटों घंटों लगा देगा कि हम लोगों ने क्या क्या किया। कि पुरानी बातों को ध्यान में जरूर रखिएगा। मालूम है कि जब से आप लोगों ने हम लोगों को काम करने का मौका दिया है, हमने बिहार के विकास के लिए काम किया है, समाज के हर तबके के उत्थान के लिए काम किया है और समाज में जो किनारे पड़े हुए थे उनको मुख्य धारा से जोड़ने के लिए हम लोगों ने विशेष पहल की। चाहे महिलाओं का सवाल हो, अनुसूचित जाति जनजाति से जुड़े लोग हों, अति पिछड़े वर्ग के लोग हों, अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हों, जो लोग भी किनारे पड़े हुए थे उनको मुख्य धारा से जोड़ने के लिए हर तरह से हम लोगों ने प्रारंभ से ही काम किया है और सबके उत्थान के लिए, विकास के लिए हम लोगों ने प्रयास किया है। कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है जिसकी उपेक्षा की है। ये सारी बात आप सब लोग जानते हैं। अब पहले की स्थिति और आज की स्थिति तो आप सब लोगों को खुद ही याद करना। जब दो हज़ार पाँच में आप लोगों ने हमको काम करने का हम लोगों को मौका दिया और चौबीस नवंबर दो हज़ार पाँच से हमने काम हम लोगों ने करना शुरू किया और तब से लेकर के जो कुछ भी कर रहे हैं तो सबके हित में कर रहे हैं, सबके उत्थान के लिए कर रहे हैं। इसलिए उन सभी चीज़ों की चर्चा करना वो तो घंटों घंटों लगा देगा कि हम लोगों ने क्या क्या किया, तो कब क्या था। हम तो एक ही आग्रह करेंगे कि पुरानी बातों को ध्यान में जरूर रखिएगा और पुरानी बातें कैसी, पुरानी स्थिति कैसी थी, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो, सड़क का हो, पुल पुलिया का हो, स्कूल का हो, यानी शिक्षा के क्षेत्र का हो, अस्पताल का हो, इलाज का सवाल हो, या समाज के अन्य तबके के लोगों के उत्थान का काम, जरा पहले का देख लीजिए। अपराध की घटनाओं को, जिस तरह की घटनाएं पहले थी, तो इन सब चीजों को देखिएगा कि हम लोगों ने प्रारंभ से ही काम किया। लेकिन साथ साथ हम लोगों ने यह भी जो एक जगह जब सम्मेलन हो रहा था महिलाओं का और उसमें मुझको बुलाया था, हम वहां पर गए हुए थे पटना में, और वहां पर जो कुछ भी हम लोगों ने महिलाओं के उत्थान के लिए काम किया है उस सब पर बात किए और करके हम बैठने लगे। उसी बीच में अब वहाँ बड़ी संख्या में सब महिलाओं की ही मीटिंग थी, तो सब ने, और जीविका समूह की थी, सब ने पीछे से कहना शुरू कर दिया शराब बंद कराइए, शराब बंद कराइए, शराब बंद कराइए। तो हम तो बैठ रहे थे, तो हमने सबसे पूछा कि भाई क्या बोल रही है, तो वही बोली कि हमको भी तो यही लग रहा है। तो वापिस आ करके और उसी समय मेरे मन में ये भाव जगा कि भाई अब जब मांग कर रही है महिलाएं, हम तो सब जगह कह रहे हैं कि अभियान चलाइए, लोगों को प्रेरित करिए, दारू पीना लोग बंद करें, तो ये सब बात तो कर रहे थे कोशिश, लेकिन उसका उतना ज़्यादा लाभ नहीं होता था। तो जब महिलाओं ने ये बात कह दी कि साहब इसको लागू करिए, तो हम लौट करके आए और हमने साफ कह दिया कि अगर अगली बार फिर हमको काम करने का मौका मिला तो हम निश्चित रूप से लागू करेंगे। दो हज़ार पंद्रह की बात थी, उसके तीन चार महीने के बाद चुनाव था। और ये जहां तक हमको याद है, ये संभवतः जुलाई की बात है, शायद नौ नौ की तेरह जुलाई, ऐसा ही कुछ, तेरह जुलाई को लगता है, तो तेरह ऐसा ही कुछ था। और उसी समय हमने ये बात किया, उसके चार पांच महीने के बाद तो चुनाव होता है। और सचमुच फिर चुनाव में जब मौका मिला तो हम लोगों ने सबसे पहला काम शुरू कर दिया।